NDA non democratic alliance, national dealership of Adani, जो अली बाबा चालीस चोरों का गिरोह है, यहाँ तक कि स्टेशन और हवाई अड्डों को भी ये इसका निजीकरण करके जो है अडानी और अंबानी के हाथों नीलाम करके, जो कौन से राम की बात ये करते हैं ये लोग, जो भारतीय जनता पार्टी आरएसएस वाले करते हैं, तो राम के नाम का व्यवसाय करते हैं, राम में इनकी आस्था नहीं है। प्रतिमा में प्राण प्रतिष्ठा नहीं होना चा-, चाहिए, लेकिन चारों शंकराचार्य धर्माचार्यों को नकार करके जो है जो है कि चुनावाचार्य बनकर के नरेंद्र मोदी जी, गोदी मीडिया के एक एंकर थे, नाम मिल गया, उन्होंने कहा कि जो राम मंदिर जाएगा उनको हॉस्पिटल जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन राम भद्राचार्य बीमार हुए तो कहां भर्ती हुए? राम मंदिर भी क्यों नहीं चले गए भाई? चले जाते। जो निषाद पार्टी है, संजय निषाद एंड फैमिली की प्राइवेट लिमिटेड लूट कंपनी है, और जो सुभाषपा है वह मंगरू एंड चंगू मंगू की प्राइवेट लिमिटेड सौदेबाज कम, कम, कंपनी है। पूरा
नमस्कार, MEDIAHALCHAL देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ अर्पित जैन। आज हमारे साथ ऐसी शख्सियत हैं जिनके बयान अक्सर सुर्खियों का सबब बनते रहते हैं। अक्सर सियासी हलकों में इनके बयान से तूफान आता रहता है और इस बार शायद फिर से तूफान की तैयारी है, क्योंकि लोकसभा चुनाव का वक्त नजदीक आ चुका है। समाजवादी पार्टी और भारतीय जनता पार्टी के बीच जो द्वंद्व होना है उसकी तैयारी लगभग लगभग पूरी हो चुकी है। lotanramnishad जी आज हमारे साथ हैं। स्वागत है सर MEDIAHALCHAL पर।
धन्यवाद MEDIAHALCHAL को, और इसके जो भी व्यूअर हैं मैं उनसे आग्रह करूंगा कि Subscribe करके शेयर करके जो है जनता तक आप लोगों की आवाज़ पहुंचाते रहें।
पहला सवाल आपसे बजट को लेकर मैं पूछना चाहता हूं। आज प्रदेश सरकार ने विधानसभा के अंदर वित्त मंत्री ने अपना जो बजट भाषण है वो पेश किया। तमाम बड़े दावे किए गए, सबसे बड़ा बजट इसको बताया जा रहा है। और जिस वक्त मैं आपसे यहाँ बात कर रहा हूँ ठीक उसी वक्त मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ लखनऊ में प्रेस वार्ता कर रहे हैं और बजट को लेकर के अपनी जो भी बातें हैं वो सामने रख रहे हैं। आपको क्या लगता है ये बजट कैसा रहा और किसानों के लिए जो ऐलान किया गया है तीन हजार रुपए की मासिक पेंशन साठ साल से ऊपर के किसानों को दिए जाने की बात सामने आ रही है, इस पर आपका क्या रुख है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी 2024 के चुनाव में हमारे किसानों को, हमारे गरीब मजलूमों को जो है कि आ, लोक लुभावन जो है कि आ, बजट पेश करके, जैसा कि अभी जो है कि सीतारमन ने जो है कि दो दिन तीन दिन पहले जो है केंद्रीय बजट को पेश किया था, लेकिन वो सब वो उस बजट का कोई धरातल पर सच्चाई नहीं है। ये केवल जो है चारा डाल करके जन, जनता का वोट लेकर के ये तीसरी बार जो सत्ता में आ, जा, जाने का ख्वाब देख रहे हैं, यह जनता है कि सब कुछ जानती है। ये भारतीय जनता पार्टी एक तरफ नारा देती है सबका साथ सबका विकास सबके विश्वास सबके प्रयास की, और इस बार के बजट में यही शब्दावली आगे की गई। लेकिन भारतीय जनता पार्टी सबका साथ तो लेती है, लेकिन सबका साथ लेकर केवल अपनों आ, को आगे बढ़ाने का काम करती है। आप देख लीजिए, भारतीय बैंकों का कई हजार करोड़ रुपया अगरबत्ता खाता में डाला गया, या तमाम पूंजीपतियों का हजारों करोड़ रुपया जो है कर्ज माफी किया गया। आखिर वो बनिया है कौन? सभी के सभी 28 जो भारतीय बैंकों के लुटेरे लुटेरे और देश की अर्थव्यवस्था को कंगाल करने वाले जितने वो बनिया हैं, सबके सब गुजरात गुजरात के हैं, चाहे नीरव मोदी हो, ललित मोदी हो, निशान मोदी हो, मेहुल चौकसी आदि हो। तो यह जो दो हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और गृह मंत्री अमित शाह जी जो है, दो अपने बड़े बनी, बनिया पूंजीपतियों अडानी और अंबानी के हाथों पूरे देश की अर्थव्यवस्था को सौंपकर देश को कंगाल बनाने का काम कर रहे हैं, देश की कमर तोड़ने का काम कर रहे हैं। जितने भी सरकारी संस्थान और उपक्रम है, GAIL, SAIL, BHEL, rail, O N G C, N T P C, coal mines हो, पोर्ट ट्रस्ट हो, यहाँ तक कि स्टेशन और हवाई अड्डों को भी ये इसका निजीकरण करके जो है अडानी और अंबानी के हाथों नीलाम करके जो संविधान प्रदत्त प्रतिनिधित्व की व्यवस्था है, जाति धर्म वर्ग संप्रदाय से हट करके अगर सरकारी नौकरियां नहीं रहेंगी तो कोई सवर्ण का बेटा हो, बनिया का बेटा हो, दलित पिछड़े का, माइनॉरिटी का बेटा, आखिर वो प्रतिनिधित्व मांगने कहाँ जाएगा? तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार पूरी तरह से जो ये बजट पेश हुआ है, यह गुरु गोलवलकर की bunch of thoughts we are our nationhood defined से प्रेरित है। गुरु गोलवलकर ने कहा था कि पूरे देश की अर्थव्यवस्था को और पूरे देश के संसाधनों पर दस पांच पूंजीपतियों का कब्जा करा दिया जाए और जनता को इस स्थिति में पहुंचा दिया जाए कि केवल वह चारा तक सीमित रहे, हिटलर का मुर्गा बन करके रहे। तो यह भारतीय जनता पार्टी चुनाव चुनावी बेला में जो किसानों को तीन हजार सम्मान पेंशन देने का आ, की घोषणा किया है, यह बेबुनियाद है। ये जनता को जो है कि ठगने का, लूटने का षड्यंत्र है और जनता, किसान और छात्र, नौजवान जो है कि इनके बहकावे में नहीं आने वाले हैं। इन्होंने किसानों की आय को दुगना करने का काम किया था, का, का वादा किया था, लेकिन क्या किसानों की आय दुगना हुई क्या? हाँ, दूसरी तरफ ये लोग अपने को चौकीदार कहते थे, हम भी चौकीदार, हम भी चौकीदार कहने में बड़ा गर्व महसूस करते थे, लेकिन हमारे किसानों को दस बीघा खेत हो, एक बीघा खेत हो, खेतों की रखवाली करने के लिए चौकीदार चौकीदार बना दिया। दिन में हमारी माताएं, बहनें, हमारी बहन बेटियां, भतीजियां लाठी डंडा लेकर के खेत की रखवाली करती हैं। रात में जहां अंधेरा हुआ, लाइट और टार्च लेकर के हमारे समाज के जो है कि आ, किसान जो है कि अन्ना पशुओं से, छुट्टा जानवरों से जो है अपने खेत की सुरक्षा करने के को मजबूर है। और तनिक भी पलक झपकी कि किसानों की मेहनत की कमाई माटी में मिल जाती है। तो ये भारतीय जनता पार्टी ढोंग और पाखंड करके और चुनाव के समय में इस तरह का लालच प्रलोभन दे करके जो चुनाव जीतने का ख्वाब देख रहे हैं, लोकतंत्र संविधान को बचाने के लिए, सामाजिक न्याय की व्यवस्था को मजबूती देने के लिए जो है।
2024 में UTTARPRADESH में जो समाजवादी पार्टी का पीडीए फार्मूला है, उस फार्मूला के तहत NDA non democratic alliance, national dealership of Adani, जो अली बाबा चालीस चोरों का गिरोह है, उनको धूल चटाया जाएगा और दिल्ली जाने का रास्ता इनका रोका जाएगा। लाख एक कवायद कर ले, चाहे राम के नाम का राजनीतिकरण करके कर ले, आस्था के सवाल पर जनता को गुमराह करके कर ले, लेकिन ये राम मंदिर का उद्घाटन। और
राम की बात की आपने और ढोंग की भी बात की। एक पुराना बयान आपका अक्सर सुर्खियों में रहता है जिसको लेकर के सपा से आपकी विदाई भी हुई थी। फिर से आप समाजवादी पार्टी के साथ हैं, आपको क्या लगता है अयोध्या का मुद्दा पिछले एक महीने में लगातार जिस तरह से गरमाया रहा और चुनाव तक अयोध्या की बातचीत होती रहेगी, अब आपका रुख क्या है भगवान श्री राम और अयोध्या को लेकर के?
देखिए, राम आस्था के केंद्र होते हैं। कौन से राम की बात करते हैं ये लोग जो भारतीय जनता पार्टी आरएसएस वाले करते हैं, तो राम के नाम का व्यवसाय करते हैं, राम में इनकी आस्था नहीं है। हमारे लोग राम के अनुयायी हैं और भाजपा आरएसएस वाले राम के व्यवसायी हैं। राम के नाम का व्यवसायीकरण करके, राम के नाम का राजनीतिकरण करके जनता को लूटने का, देश को बर्बाद करने का और नौजवानों का भविष्य अंधकार में डालने का काम करें। हमारे सनातन परंपरा में जगत गुरुओं का, शंकराचार्यों का, जगत गुरुओं का बड़ा महत्व होता है। चार जो शंकराचार्य हैं सनातन परंपरा में, इन्हीं का तो महत्व है। और वो चारों शंकराचार्यों ने कहा कि 22 जनवरी को पूष मास जो होता है अनिष्ट काल होता है, इसमें राम मंदिर का उद्घाटन नहीं होना चाहिए, प्रतिमा में प्राण प्रतिष्ठा नहीं होना चा-, चाहिए। लेकिन चारों शंकराचार्य धर्माचार्यों को नकार करके जो है जो है कि चुनावाचार्य बनकर के नरेंद्र मोदी जी जनता की आंख में धूल झोंकने के लिए और असल मुद्दों से, कमर तोड़ महंगाई का मुद्दा हो, हमारे छात्र नौजवानों का मुद्दा हो, चाहे नौकरी का मुद्दा हो, बेरोजगारी का दंश जो हमारे बच्चे झेल रहे हैं, दो करोड़ का नौकरी देने का वादा करने वाले आज हमारे बच्चों को ये कटोरा देकर भीख मंगवाने की स्थिति में कर रहे हैं। ये, ये पकौड़ा तलने की बात करते हैं, चाय की दुकान खोलने का की बात करते हैं। तो राम आस्था के केंद्र है। और ये भारतीय जनता पार्टी ने जो बाईस जनवरी को जिस सम, हमारे भारतीय संविधान की जो मूल आत्मा होती है प्रस्तावना, उस प्रस्तावना को अंतिम रूप बाईस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को दिया गया था। तो बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर के संविधान को यह खत्म करने का संकेत दिया है। इसीलिए अर्धनिर्मित मंदिर जो कि दो हज़ार पच्चीस में पूर्ण होगा, अर्धनिर्मित मंदिर का दो हज़ार चौबीस के चुनाव में जो है रा, राजनीतिक लाभ लेने के लिए इस तरह का काम किया है। और देखिए, हम लोग बचपन में देखते थे कि रामनवमी का त्यौहार चैत्र नवमी को मनाया जाता था। अरे भाई, मार्च के महीना में चैत्र नवमी का त्यौहार आ जाता, उस दिन अगर प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम मंदिर उद्घाटन का करते तो गले उतरता। लेकिन यह आपाधापी में राजनीतिक लाभ लेने के लिए और असल मुद्दे जो आज ज्वलंत हैं, छात्र नौजवान किसान, किसान के मिडिल क्लास की, उससे जो है ध्यान बटा करके राममय करने का जो एक षड्यंत्र किए, लेकिन जनता इनकी असलियत को समझ गई। और वो रामभद्राचार्य एक बाबा समय समय पर उटपटांग भाषा का बात करते थे और एक हमारे गोदी मीडिया के एक एंकर थे, नाम मिल गया, उन्होंने कहा कि जो राम मंदिर जाएगा उनको हॉस्पिटल जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तेजस्वी के ऊपर तेजस्वी ने विज्ञान की बात किया था कि भाई अगर हमारा एक्सीडेंट हो जाएगा तो हॉस्पिटल जाएंगे, न कि मंदिर जाएंगे। अगर हमें न्याय मांगना होगा तो हम मंदिर नहीं जा करके हम न्यायालय जाए, जा, जाएंगे। हमें ज्ञान प्राप्त करना होगा तो हम जो है कि मंदिर में न जा करके हम लोग विद्यालय में जा, जाएंगे। तो कट, कटाक्ष करते हुए उस आ, गोदी मीडिया वाले एंकर ने कहा था कि जो राम मंदिर जाएगा उसे तो हॉस्पिटल जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अरे रामभद्राचार्य को जगत गुरु ये लोग कहते हैं, लेकिन रामभद्राचार्य बीमार हुए तो कहाँ भर्ती हुए? राम मंदिर में क्यों नहीं चले गए भाई? चले जाते, द्वारिकाधीश के मंदिर में चले जाते। जाना हुआ इलाज कराने के लिए तो आगरा के हॉस्पिटल में अब पता लगा है कि आ, आ, क्या होता है एयर जहाज से जो है कि इनको हरिद्वार उत्तरांचल में ले जाकर के इनके इलाज के लिए गए हैं। तो ये जनता सब कुछ देख रही है। और आप जैसे यूट्यूबर जो असली चीज़ों को परोसने का काम करते हैं, जनता को असलियत बताने का काम करते हैं, और गोदी गोदी मीडिया जो है वह नरेंद्र मोदी अमित शाह के इशारे पर जो है जनता को गुमराह करने का तरह तरह का प्रपंच और षड्यंत्र रच, रचने का काम कर रहे हैं। लेकिन यूट्यूबरों को मैं सोशल मीडिया संचालित करने वाले भाइयों को धन्यवाद देना चाहूँगा कि आप लोगों के काम से ही आज हमारा लोकतंत्र हमारा जिंदा है और जनता तक जो है कि असली बातें जो है पहुंच रही हैं। इसके लिए मैं सभी यूट्यूबर साथियों को मैं बहुत बहुत धन्यवाद दूंगा।
गोदी मीडिया का इतनी खिलाफत आप क्यों करते हैं? और अयोध्या की बात की आपने, बीमारी और श्रद्धा के दो विषय को जोड़ के आपको नहीं लगता कि आप खुद चुनावी मुद्दे को एक हवा दे रहे हैं?
देखिए, गोदी मीडिया की इसलिए कर रहा हूँ, मैं भी बैचलर ऑफ जर्नलिज्म हूँ 92 का। हमारे समय में यही हम लोगों को पहले ही टॉपिक में पढ़ाया जाता था कि यमन बेच देंगे, चमन बेच देंगे, गरीबों के तन का कफन बेच देंगे, और कलम के सिपाही अगर सो गए तो वतन के सिपाही वतन बेच देंगे। आप देख लो गोदी मीडिया वाले एकदम, अब क्या कहा जाए, बेस्या का चरित्र होता है, लेकिन गोदी मीडिया वालों का कोई चरित्र नहीं है, वह नतमस्तक हैं। और सारे चैनल जो बड़े बड़े चैनल मेन स्ट्रीम के कहे जाते थे वह अडानी के कब्जे में चले चले गए हैं, इकतालीस के इकतालीस चैनल। तो आज जनता की आवाज़ को, सरकार की नाकामियों को कौन जनता तक पहुंचाएगा? मीडिया का कर्तव्य होता है कि सरकार और जन, जनता के बीच में सेतु का काम करना, सरकार की जो कमियां हैं उसको मीडिया के माध्यम से उजागर करके सरकार को अवगत कराने का कि ये आपकी कमी है, अपनी कमी सुधार लो। और जनता की जो समस्याएं थी मीडिया के लोग ही आ, जो है सरकार तक, शासन तक, प्रशासन तक पहुंचाने का काम करते थे, लेकिन उनके तो पर कतर दिए गए हैं, उनकी जुबान पर ताला लगा दिया गया, मुंह में दही जम गई, वह रटी रटाई एक ही बात, जब चैनल खोलो मोदी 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 मोदी। भैया मैं तो कहता हूं Narendra Modi is international liar and international. Modi जैसा अंतर्राष्ट्रीय स्तर का कोई झूठा नहीं होगा। बनारस को क्योटो बनवा रहे हैं। अभी मैं गया था सत्रह तारीख को पिछले, अरे भैया बनारस में ढाई घंटा में जाम में फंस गया, निकलना रास्ता क्योटो बना नहीं। शव जो है कि कौन सी सिटी बना रहे थे, स्मार्ट सिटी बना रहे थे, और कौन सी वो बुलेट ट्रेन चला रहे थे। अब नौ साल दसवां साल पूरा होने को है, तो ये लोग केवल झूठ की खेती करते हैं। नरेंद्र मोदी जी अमेरिका में जाके कहे हमारे यहाँ हर दूसरे दिन एक कॉलेज बन रहा है, हर सप्ताह एक यूनिवर्सिटी बन रही है, हर दिन एक अटल टिंकरिंग लैब बन रहा है, हर साल में जो है एक I I M I I T बन रहा है। और जब हमारे मीडिया भाई वाले, विशेषकर सोशल मीडिया वाले, वो तो गोदी मीडिया वाले तो तिल का ताड़ बनाएंगे, तीन का तेरह करेंगे। राजस्थान में कहा कि एम्स बन गया और वहां जाकर मीडिया वाले खंगालने लगे, वहां जंगल वीरान पड़ा है, कहीं एक कमरे के नहीं। और दरभंगा वाला मामला देखे होंगे कि वहां पर जो है कि एम्स बन गया और वहां गए तो समुंदर लग गया, बाढ़ है बाढ़, पानी पानी दिखाई दे रहा कम कम पचासों किलोमीटर में। तो ये भारतीय जनता पार्टी झूठ की खेती करने का काम करती है। और ये जनता को हिटलर की कथा जानते होंगे, हिटलर ने मुर्गे का जैसे पंख कबार कर चारा देते गया और हिटलर के पीछे पीछे वह मुर्गा गया, तो ये पाँच किलो राशन दे करके तीन दो हज़ार देते थे अभी तीन महीना में, अभी जो है कि तीन हज़ार देंगे। तो ये सोच रहे हैं कि चारा भेज करके आ, आ, हम शिकार बना जनता को बना लेंगे। तो इस बार जनता हिटलर का मुर्गा नहीं बनेगी। क्या समाजवादी पार्टी का, की सरकार ये नहीं करती थी क्या? पाँच सौ समाजवादी पेंशन देते थे तो एक साल में कितना हुआ? छः हज़ार रुपया हुआ कि नहीं? बेरोजगारी भत्ता पाँच सौ देते थे तो तीन हज़ार छः हज़ार हुआ कि नहीं? छप्पन लाख माताओं बहनों को समाजवादी पेंशन देने का काम किया जाता था। तो ये वही हमारे जैसे वो चार महीना में दो हज़ार देते हैं तो गुणगान करते हैं, हम हर महीना पाँच सौ देने का का, काम करते थे। समाजवादी पार्टी की सरकार ने अगर हंड्रेड परसेंट शुल्क प्रतिपूर्ति और छात्रवृत्ति की योजना ईजाद किया तो उसका लाभ चाहे सवर्ण हो, चाहे बैकवर्ड हो, चाहे दलित हो, चाहे मुसलमान हो, सबको लाभ मिला। अट्ठारह लाख बेरोजगारों को बेरोजगारी भत्ता का मुद्दा हो, अड़तीस लाख बेरोजगार बेरोजगारों को बेरोजगारी भत्ता, अट्ठारह लाख इंटर पास बेटे और बेटियों को जो है जो है लैपटॉप वितरण का मुद्दा हो, इंटर पास बेटियों को आगे की पढ़ाई के लिए तीस लाख कन्या विद्याधन देने का मुद्दा हो, तो छप्पन लाख माताओं बहनों विधवाओं विकलांगों को समाजवादी पेंशन देने का, तो यह जो काम किया गया वह जाति धर्म वर्ग संप्रदाय से ऊपर उठ करके किया गया। लेकिन भारतीय जनता पार्टी की सरकार में जाति देख करके धर्म देख करके योजनाओं का लाभ पहुंचा पहुंचाया जा रहा।
ये तो योजनाएं हो गई आपकी पुरानी सरकार की। अब चूंकि 24 का चुनाव सामने है और पीडीए की रणनीति के साथ आप चुनावी मैदान में कूद चुके हैं, आप व्यक्तिगत तौर से पार्टी के लिए क्या सोचते हैं और आपको क्या लगता है, क्या सच में अखिलेश यादव की जो पीडीए रणनीति है और जो इंडिया गठबंधन, इंडिया अलायंस तैयार हुआ है, वो UTTARPRADESH में सफलता की ओर बढ़ सकता है? क्या संभावनाएं आप देखते हैं?
देखिए, वर्तमान परिवेश में भारतीय जनता पार्टी अपने कृतित्व और व्यक्तित्व से, अपने चाल और चरित्र से दर्शा दिया है कि वह बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर के संविधान को हटा करके स्त्री शूद्रों न ध्यताम की व्यवस्था जिस सा, शास्त्र में है, मनुस्मृति के विधान को यह लागू करना चा, चाहते हैं। और आप देख लीजिए कि संविधान तो उसी दिन खतरे में पड़ा हुआ दिखाई दिया कि जब माफी वीर जो अंग्रेजों की मुखबिरी करने का काम करते थे, देश के स्वतंत्रता सेनानियों का भेद बताने का काम करते थे, जिसको ये वीर सावरकर कहते हैं, माफी वीर अंग्रेजों से चार बार माफीनामा मांगे थे और साठ साठ हजार साठ रुपया पेंशन अंग्रेज इनको दे, देते थे। उनकी जयंती के अवसर पर जो है 28 मई को सेंट्रल विस्टा नए संसद भवन का उद्घाटन किया गया और देश की प्रथम नागरिक संसद की संरक्षिका द्रौपदी मुर्मू को जो है उद्घाटन कार्यक्रम में नहीं बुलाया। हमारे राष्ट्रीय गौरव का प्रतीक, हमारा जो राष्ट्रीय प्रतीक अशोक अशोक स्तंभ है, संसद के गलियारे से अशोक स्तंभ को हटा करके जो है वहां पर जो है राजदंड का प्रतीक सेंगोल लगा दिया गया। तो ये भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह से जो है आरएसएस का जो एजेंडा रहा है, ये हिंदू राष्ट्र की बात करते हैं, हिंदू राष्ट्र बनेगा तो बाबा साहेब का संविधान खत्म हो जाएगा, लोकतांत्रिक प्रणाली खत्म हो जाएगी, या मनुस्मृति का विधान रहेगा, राजतंत्र रहेगा और 24 का चुनाव लोकतंत्र का अंतिम चुनाव है। ऐसे में समाजवादी विचारधारा के लोग जो है, भारतीय जनता पार्टी जो मनुस्मृति के विधान में विश्वास रखती है, गुरु गोलवलकर के बंच ऑफ थॉट्स में विश्वास रखती है, उसके फन को कुचलने के लिए समाजवादी पार्टी UTTARPRADESH में, जो देश का सबसे बड़ा सूबा है, 80 सीटें यहाँ पर है और दिल्ली जाने का रास्ता UTTARPRADESH से तय होता है, तो यहाँ पर पीडीए फार्मूला के तहत समाजवादी पार्टी लोकतंत्र, संविधान, सामाजिक न्याय को संरक्षित रखने के लिए, बचाने के लिए जो है एनडीए भारतीय जनता पार्टी के रथ के पहिया को उखाड़ फेंकेगा और दिल्ली में 2024 में इंडिया गठबंधन की सरकार बनेगी, जिसमें अखिलेश यादव जी समाजवादी पार्टी की अहम भूमिका होगी। हम लोग विकास के मुद्दे पर, हम लोग जन कल्याण के मुद्दे पर, छात्र नौजवानों के भविष्य के मुद्दे पर हम लोग जाएंगे। अभी आप कल देखें बरसात में भीग करके हमारे अग्निवीर जिनका भविष्य चौपट किया जा रहा है, वो बेचारे बेचारे दिल्ली में के जंतर मंतर पर बरसात में अर्धनग्न होकर के धरना प्रदर्शन करें और यह भारतीय जनता पार्टी की सरकार उन पर लाठियां चलाने का काम करे। जो भी न्याय मांगने की बात जा रहा है, लखनऊ में कोई भी आंदोलन हो उस पर भारतीय जनता पार्टी का लाठी चार्ज चलाओ, तो ये लाठी तंत्र वाली सरकार है, ये लोकतंत्र वाली सरकार नहीं है, ये न्याय देने वाली सरकार नहीं है, ये गुंडागर्दी फैलाने वाली सरकार है। और जाति विशेष और विशेष करके ब्रिजेश पाठक और योगी आदित्यनाथ की बिरादरी का ही वर्चस्व नीचे से ऊपर तक का, कायम है। और देखिए, हम लोगों ने दुकान बंद कर दिया था, दो हमारे ठग हैं समाज के, एक कोई ऐसा सगा नहीं संजय ने जिसको ठगा नहीं, एक मंगरुआ पियर का मेढक है। बनारस के लोगों ने खदेड़ा किया, लाठी डंडा से मारकर लतवाही कुटवाही पिटवाही क्यों करके।
आपने नाम ले ही लिया, उसी सवाल पे मैं आना चाह रहा था कि ओपी राजभर और संजय निषाद का रुख हमेशा चुनाव से पहले बदलता हुआ देखा गया।
जी।
विधानसभा चुनावों में वो आपकी पार्टी के साथ थे और चुनावों के बाद अब वो सत्ता के नज़दीक आ गए हैं। संजय राजभर के संजय निषाद जी के बयान बदलते रहते हैं। कल ही उन्होंने बयान दे दिया और कह दिया कि मायावती भाजपा के साथ आ सकती हैं इस चुनाव में। आपको क्या लगता है इन दोनों नेताओं को, भले ही छोटे नेता कहे जाते हैं, लेकिन इन दोनों का रुख काफ़ी कुछ निर्भर करता है कि किस तरफ सियासत जा रही है। इन दोनों के रुख से आपको क्या लग रहा है 24 में ये किस तरफ होंगे?
देखिए, संजय निषाद हो चाहे ओम प्रकाश राजभर हो, इनको समाज से कोई मतलब नहीं है, देश से मतलब नहीं है। जो निषाद पार्टी है, संजय निषाद एंड फैमिली की प्राइवेट लिमिटेड लूट कंपनी है, और जो सुभाषपा है वह मंगरू एंड चंगू मंगू की प्राइवेट लिमिटेड सौदेबाज कम, कम, कंपनी है। पूरा पूर्वांचल वाले इनके असली चेहरा को पहचान गए और वहां से खदेड़ा हो गया।
नहीं मंग
अब ये मैनपुरी में, फिरोजाबाद में, आगरा में ये ठौर तलाश रहे हैं और हम हमारे जैसे व्यक्ति का कर्तव्य है कि ये मंगरुआ और कोई ऐसा सगा नहीं संजय ने जिसको ठगा नहीं, आ, जो एनडीए का हिस्सा बन बन करके हमारे संविधान प्रदत्त जो ओबीसी को सत्ताईस प्रतिशत, एस सी को इक्कीस प्रतिशत आरक्षण मिला है, उसको जो है खत्म कर, कराने पर ये चुप्पी साधे हुए। और भारतीय जनता पार्टी में जितने ओबीसी के नेता हैं, चाहे केशव प्रसाद मौर्य हो, चाहे राकेश सचान हो, चाहे अनुप्रिया पटेल हो, संजय निषा निषाद हो, चाहे अनिल राजभर हो, चाहे नरेंद्र कश्यप हो, स्वतंत्र देव सिंह हो, भूपेंद्र सिंह हो, चौधरी लक्ष्मी नारायण सिंह हो, धर्मपाल सैनी हो, चाहे धर्म धर्मपाल सिंह लोधी हो, ये लोग जो है, जैसे हम निषाद बिरादरी के हैं, कश्यप बिरादरी के हैं, तो हम लोगों को जब बड़ी बड़ी मछली का शिकार करना होता है तो बंसी और कटिया होती है इस तरह से, उसमें केचुआ और छोटी मछलियों को गोद करके हम लोग दस दस बीस बीस किलो की मछली का शिकार कर लेते हैं। उसी तरह से ये ओम प्रकाश पिछड़े वर्ग के जितने भी नेता हैं और एनडीए के साझेदार अनुप्रिया अनुप्रिया पटेल हो, चाहे संजय निषाद हो, ओम प्रकाश राजभर हो, भारतीय जनता पार्टी जैसी शिकारी पार्टी की बंसी और कटिया के केचुआ, चपड़ी और सिधरी और चलवा है, जिनको आगे करके जो है ओबीसी एससी एसटी को शिकार बनाती रही है भारतीय जनता पार्टी अब तक। लेकिन राम और निषाद राम निषाद राज की मित्रता का हवाला दे करके, केवट की राम के प्रति भक्ति का दिखा करके, राम को शरण देने वाले श्रृंगवेरपुर के महाराजा निषाद राज के मित्रता का बखान करके ये भारतीय जनता पार्टी जिस तरह से लूट की है, और इसने वादा किया था 2012 में कि हमारी सरकार कभी बनेगी तो हम मल्लाह केवट बिंद धीवर कहार गुड़िया तुराहा बाथम माझी रायकवार कुम्हार प्रजापति बंजारा नायक बियार और नोनिया चौहान को हम अनुसूचित जाति का दर्जा देने का काम करेंगे, और निषाद मछुआरों का जो परंपरागत पेशा बालू मरों खनन मत्स्य पालन का सिंघाड़ा की खेती का है उसको हम आबाद करने का काम करेंगे। लेकिन भारतीय जनता पार्टी सरकार बनने पर जो है न तो हमें अनुसूचित जाति का आरक्षण दिया, बल्कि जो अखिलेश यादव जी माननीय नेताजी ने प्रस्ताव केंद्र को भेजा था वह अनुशंसा विचाराधीन थी, उस प्रस्ताव को जो है एंडलेस करने का यानी कि पूरी तरह से खत्म करने का काम किए। ई टेंडरिंग के माध्यम से बालू मौन खनन का धंधा छीनकर माफियाओं को हाथ दे दिया। सार्वजनिक बोली के तहत जो है खुली बोली करा करके माफिया, मत्स्य माफियाओं, तालाब माफियाओं, नदी माफिया माफियाओं को मछुआरों का मत्स्य पालन, मत्स्याखेट शिकार माही का पेशा दे दिया। और जिस निषाद राज और राम की मित्रता का ये ढोल पीटते हैं, अखिलेश यादव ने 2013 में कश्यप ऋषि और महा महाराज गुहराज निषाद की जयंती पर 5 अप्रैल को सार्वजनिक अवकाश घोषित किया था। योगी आदित्यनाथ जो मच्छेंद्र नाथ निषाद के मठ से निकल करके आए हैं, इन्होंने पहला काम किया कि निषाद राज जयंती और कश्यप ऋषि जयंती के अवकाश को खत्म करने का, का काम किए। जो मछुआ आवास योजना चल रही थी, इन्होंने झूठा भुलावा दिया कि हम निषाद राज कॉलोनी बनाएंगे, मछुआ आवास नीति को खत्म करने का काम का काम किया। कहीं पूरे प्रदेश में मैं तो डेली घूम रहा हूं, कहीं एक भी निषाद राज कॉलोनी नहीं दिखाई दी। और 25 जुलाई 2021 को हम लोग 35-35 फुट ऊंची 18 जिलों में वीरांगना फूलन देवी जी की प्रतिमा स्थापित करा, आ, कराने के लिए मंगा लिए थे। और ऐन मौके पर योगी आदित्यनाथ ने संजय निषाद के इशारे पर भारी पुलिस बल लगा करके फूलन देवी की प्रतिमाओं को पुलिस कस्टडी में करा करके हमारे सम्मान को धक्का पहुंचाने का काम किया। यह हम हम अगर किसी की नैया को पार लगा सकते हैं तो उसकी बीच मझधार में नैया को डुबा सकते हैं। अब तक हमारे लोग राम और निषाद राज की मित्रता के नाम पर भारतीय जनता पार्टी के खेवनहार बन रहे थे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने हमारे समाज के साथ धोखाधड़ी कर, करने का काम किया है, वादा खिलाफी का काम किया है। 2024 में UTTARPRADESH का बारह दशमलव इक्यानवे प्रतिशत की संख्या वाला जो निषाद समाज है, कश्यप समाज है, वह जो है कि भारतीय जनता पा, पार्टी की नैया में छेद करके उनकी नैया को डुबाने का काम करेगा। दिल्ली जाने का इनका रास्ता रोकने में पीडीए फार्मूला के तहत इंडिया गठबंधन समाजवादी पार्टी की मदद करने का काम करेगा।
आपकी पार्टी की पहली सूची आ चुकी है लोकसभा चुनावों को लेकर। सैफई परिवार के कुछ सदस्यों के नाम है, उसमें कुछ अन्य नेताओं के भी नाम है। शिवपाल सिंह यादव का नाम सामने नहीं आया है, वो कहाँ से चुनाव लड़ेंगे? और इसके अलावा आपको क्या लगता है, जिस तरह से आपने बात की निषाद समाज की, तो सपा कितने निषाद उम्मीदवारों को उतारने जा रही है?
देखते जाइएगा, सब बातें छन करके आ जाएंगी, आपको इसी महीने के अंदर अंदर मालूम हो जाएगी कि निषाद समाज को अब तक जो है जो भी प्रतिनिधित्व मिला रहा है उससे बेहतर सम्मान मिलेगा, प्रतिनिधित्व मिलेगा, भागीदारी मिलेगा। अब मुझे तो टिकट मिला, मैं तो संसदीय बोर्ड का सदस्य नहीं हूं कि मैं बता दूंगा कि निषाद समाज को पाँच मिलेगा कि छः मिलेगा, लेकिन यह मान के चलिए कि निषाद समाज को जो है समुचित प्रतिनिधित्व मिलेगा।
क्या क्या आप क्या आप लोग क्या आप लोकसभा चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे हैं?
देखिए, माननीय अखिलेश यादव जी जो भी निर्देश देंगे उसे मैं अनु, उसका अनुपालन करूंगा। और मेरी तो जिम्मेदारी है कि लोकतंत्र और संविधान को बचाने के लिए मैं कृत संकल्पित हूं। ऐसी स्थिति में आ, मैं चुनाव लड़ने से बेहतर मैं प्रचारक के रूप में और भारतीय जनता पार्टी की असली चेहरों को जनता तक उजागर करके हम इंडिया गठबंधन के प्रत्याशियों को जिताने का अगर हम काम करते हैं तो पहली चिंता तो हमारी लोकतंत्र और संविधान को बचाने।
इंडिया गठबंधन में भी आपके विवाद की कहानी सामने आ रही है, कांग्रेस संतुष्ट नहीं है, आरएलडी की ओर से दबाव बनाया जा रहा है सीटों को बढ़ाए बढ़ाने के लिए।
अगर माननीय अखिलेश जी
आपको नहीं लगता कि मायावती अगर इस गठबंधन में शामिल नहीं हुई हैं तो सपा की जिम्मेदारी ज़्यादा बढ़ गई है और कांग्रेस के साथ आपका गठबंधन आपको कितना फ़ायदा पहुंचाएगा यूपी में, या फिर ये नुकसान का सौदा है?
देखिए, मूल रूप से है कांग्रेस पार्टी से गठबंधन का हम लोगों को डायरेक्ट फायदा नहीं मिल रहा है, लेकिन परोक्ष रूप से हम लोग ये चाहते हैं कि वोटों का बिखराव न हो। अगर 2022 की विधानसभा चुनाव के वोट शेयरिंग को देखेंगे तो रालोद के साथ हमारा गठबंधन था, एक हमारा वो मंगरुआ भाई भगोड़ा निकल गया, पियर का मेढक, तो उनके वोट शेयर के साथ हमारा छत्तीस दशमलव तीन का शेयर था और अकेले साढ़े बत्तीस प्रतिशत वोट शेयर समाजवादी पार्टी का है। कांग्रेस पार्टी का वोट शेयर दो दशमलव तीन तीन है। ऐसी स्थिति में अखिलेश यादव तो उदारता का परिचय देते हुए ग्यारह सीट कांग्रेस पार्टी को दे दिए, जबकि ईमानदारी से किसी से चल के अभी पूछ लीजिए तो कहेंगे कि कांग्रेस को ग्यारह सीट दे करके गलत किया गया, तीन चार सीटें ही दिया जाती है। लेकिन ये अखिलेश यादव की ईमानदारी का जो है कि परिचायक है और सात सीटें रालोद को दे दिया दे दिया गया है। अगर बहन मायावती जी इस समय जो है ईडी और सीबीआई से घबराई हुई है, डरी हुई है, और जो बीजेपी आईटी सेल वाले ड्राफ्ट तैयार करके करते हैं वह एक हैंडल से, जिसे ट्विटर भी कहा जाता था कभी, उससे जो है कि अखिलेश यादव जी समाजवादी पार्टी के खिलाफ जो है अनर्गल जो है आरोप प्रत्यारोप लगाती रहती हैं। और यहाँ तक कि अपने जन्मदिन के अवसर पर जहाँ अखिलेश जी ने बुआ को बधाई दिया, उन्होंने गिरगिट बताया, धोखेबाज बताया और कहा कि जब जब गठबंधन करते हैं हमें नुकसान होता है, बसपा का नुकसान होता है। मैं जानना चाहता हूँ दो हज़ार चौदह में समाजवादी पार्टी की पांच सीटें निकली थी और बहन मायावती जीरो बटा सन्नाटा थी। सपा बसपा का गठबंधन हुआ दो हज़ार उन्नीस में तो मायावती तो जीरो से दस पहुंच गई और सपा पाँच की पाँच रह गई। तो ये मायावती जी जो है ना अभी डरी हुई है ईडी और सीबीआई के डर, डर से, लेकिन हमें विश्वास है कि बहुजन वर्ग के लोग जो लोकतंत्र और संविधान के प्रति जो चिंतित हैं, ऐसी स्थिति में अगर बहन मायावती जो है भारतीय जनता पार्टी के बी टीम के रूप में काम करती हैं तो इतिहास के पन्नों में इनका महान नेत्री नहीं, महान खलनायिका के रूप में, नीतीश कुमार की तरह महाखलनायक के रूप में इनका नाम दर्ज हो जाएगा। और जिस वोट पर ये जो बसपा का कोर वोट जाटा और चमार है, ये समझती है मेरी जेब का है, मैं मदारी बनकर के बंदर और बंदरिया की तरह नचाती रहूंगी, तो वह दलित वर्ग का व्यक्ति जो है हाँ, हमारे ओबीसी के लोगों से ज़्यादा जागरूक है। और मायावती के बहकावे में न आ करके अगर वो बी टीम का काम अकेले चुनाव लड़ेगी तो यह स्पष्ट है कि वो भाजपा की बी टीम के रूप में काम करेंगे। और मैं समझूंगा कि उदा अपने मन अपने में नरमी बरत करके अगर अखिलेश यादव के यहाँ प्रस्ताव भेजती हैं और अखिलेश यादव जी की शर्तों पर सीट शेयरिंग करती हैं, अड़ंगेबाजी नहीं करती हैं, तो यह जो है इंडिया गठबंधन के लिए नहीं बल्कि बहुजन वर्ग के लिए, बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर के संविधान और लोकतंत्र के लिए बेहतर निर्णय होगा। और हम लोगों को विश्वास है कि अभी जो डर उनके अंदर समाया हुआ है, आचार संहिता लागू होते ही वह अखिलेश यादव के यहाँ प्रस्ताव भेज करके इंडिया गठबंधन का और विशेष करके सपा से गठबंधन की भूमिका में आ जाएंगी। और मैं उनको सलाह भी दूंगा कि आप जो है टांग अड़ाने का काम नहीं, और प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से भाजपा जो आरक्षण संविधान विरोधी है उसको मदद पहुंचाने का नहीं, बल्कि समाज समाजवादी पार्टी के पीडीए फार्मूला को के साथ जुड़ करके बहुजन वर्ग की भावना का सम्मान करते हुए 2024 में भाजपा को दिल्ली की सत्ता से बेदखल करने में मदद करें। और हमें विश्वास है कि वह ऐसा निर्णय लेंगी, नहीं लेंगी तो जाटव और चमार समाज जो है बड़ी तेजी के साथ जो बुद्धिजीवी वर्ग है वह समाजवादी पार्टी के पीडीए फार्मूला के साथ जुड़ रहा है।
तो ये थे lotanramnishad जी, जिन्होंने अपनी बात तो रखी, साथ ही बहन मायावती को ऑफर भी कर दिया कि किस तरह से आपको सपा के साथ और इंडिया गठबंधन के साथ वापस आ जाना चाहिए।